Weighted moving average method यानी कि weighted moving average method का यूज़ करके आप किस तरीके से सेल्स फोरकास्टिंग या फिर डिमांड फोरकास्टिंग कर सकते हैं। तो आपको क्वेश्चन दिया रहेगा कि calculate the three years weighted moving average, जहां पे आपको वेट भी दिया रहेगा कि वेट है वन टू वन। इसी तरीके से calculation of five years weightage पूछ सकता है कि five year weighting weighted moving average आप कैलकुलेट करिए, जहाँ पे आपको फाइव ईयर्स दिए रहेंगे। तो यहाँ पे थ्री ईयर्स का पूछा है तो यहाँ पे आपको थ्री वेट्स भी दिए रहेंगे, वन टू एंड वन। और उसके बाद फिर आपको जो है डेटा दिया रहेगा कि ईयर ईयर आपको दे दिया गया, इधर सेल्स दे दिया गया कि ईयर वन में इतनी सेल्स थी, ईयर टू में इतनी सेल्स थी, ईयर थ्री में इतनी सेल्स थी। तो आपको जो है three years weighted moving average जो है कैलकुलेट करना है, ये जो डेटा दिया गया है उसके लिए। और वेट क्या है वन टू वन, मतलब कि तीन साल का तीन वेट आपको यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, टेबल फॉर्म बनाना है, क्लियर। तो आपने जो है एक ऐसा टेबल बना दिया जहाँ पे आपने लेफ्ट साइड में ईयर लिख लिया, फिर सेल्स लिख लिया। उसके बाद फिर आपने क्या करना है, three year weighted moving total find out करना है। Three year weighted moving total, five year होता तो फाइव का फाइंड आउट करते, थ्री ईयर है तो थ्री ईयर का वेटेड मूविंग टोटल जो है वो फाइंड आउट करना है। तो वेट वन टू वन दिया हुआ है क्वेश्चन में, क्लियर। तो अब यहाँ पे देखिए थ्री ईयर है, तो जो सेल्स वाला कॉलम है आप वहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है थ्री ईयर का वेटेड मूविंग टोटल कैलकुलेट करेंगे। तो कैसे करेंगे, जो ईयर वन का सेल है टू, टू में क्या करेंगे, पहला वेट इंटू कर देंगे, टू इंटू वन। उसके बाद फिर सेल्स जो दूसरे ईयर का सेल है फोर, तो फोर में सेकेंड वेट को मल्टीप्लाई करेंगे। और उसके बाद जो थर्ड ईयर का सेल्स है फाइव, फाइव में थर्ड वेट को जो है मल्टीप्लाई करेंगे और उसके बाद फिर तीनों को ऐड कर देंगे। तो कुछ इस तरीके से जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो किस इस तरीके से आप लिखेंगे। और यहाँ पे याद रखिएगा टू फोर फाइव इनका वेट लिया है तो फोर के सामने डेटा पुट करेंगे। इसी तरीके से जब फोर फाइव सेवन का जो है डेटा जो है वेटेड मूविंग टोटल निकालेंगे तो फाइव के सामने डेटा हम लिखेंगे, क्लियर। तो यहाँ पे टू फोर और फाइव ये थ्री ईयर का हम जो है यहाँ पे वेटेड मूविंग टोटल निकाल रहे हैं। तो टू को वन से मल्टीप्लाई किया, फोर को टू से मल्टीप्लाई किया और फाइव को वन से मल्टीप्लाई किया, जो कि वेट दिया गया था, क्लियर। तो two into one plus four into two plus five into one is equal to क्या आ जाएगा, two plus eight plus five equal to fifteen आ जाएगा, क्लियर। अब इसी तरीके से आप जो है नेक्स्ट थ्री ईयर का वेटेड मूविंग टोटल निकालेंगे। तो नेक्स्ट थ्री ईयर कौन है, four five seven. Two four five का हमने निकाल लिया, अब है फोर फाइव सेवन। तो फोर फाइव सेवन में फोर को वन से, फाइव को टू से और सेवन को वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इस तरीके से आपके पास डेटा आ जाएगा four plus ten plus seven equal to twenty one, clear. इसी तरीके से फिर नेक्स्ट जो आपका थ्री ईयर का होगा that is five seven और एट, यानी कि थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर और फिफ्थ ईयर को हम करेंगे। तो five into one, seven into one और eight into seven into two और एट इंटू वन, तो फाइव प्लस फोर्टीन प्लस एट यानी कि ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। इसी तरीके से नेक्स्ट ईयर थ्री ईयर का जो है हम वेटेड मूविंग टोटल कैलकुलेट करेंगे that is seven eight और टेन, और उसकी वैल्यू हम एट के सामने लिख देंगे। तो seven into one, eight into two और टेन इंटू वन, इसको ऐड कर लेंगे, seven plus sixteen plus ten आएगा इक्वल टू थर्टी थ्री हो जाएगा। इस तरीके से एट टेन और थर्टीन नेक्स्ट थ्री ईयर का जो है हम यहाँ पे वेटेड मूविंग टोटल कैलकुलेट करेंगे। तो eight into one plus ten into two plus thirteen into one, तो ये वन टू वन आपको पता है क्या है, ये वेट है जो कि क्वेश्चन दिया रहता है। तो ठीक, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो eight plus twenty plus thirteen आएगा, यानी कि टोटल फोर्टी वन। अब देखिए नेक्स्ट थ्री ईयर आपके पास नहीं है, अब क्या बचा आपके पास एट टेन थर्टीन ये हो गया। अब टेन थर्टीन उसके बाद फिर नेक्स्ट ईयर का कोई आपका पास डेटा नहीं है, तो यहीं तक जो है आप स्टॉप हो जाएंगे। आगे थर्टीन पे आप कोई कैलकुलेशन नहीं करेंगे। तो आपके पास ये पूरा data three year weighted moving total आ गया है। अब जो है नेक्स्ट कॉलम एक आप जो है राइट साइड में और बनाएंगे, वहाँ पे लिखेंगे three year weighted moving average. अब जो है three year weighted moving average आप यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जो वेट है वन टू वन इसको प्लस कर लेना है, ऐड कर लेना है, क्लियर। तो one plus two plus one करेंगे तो कितना आ गया, वेट फोर आ गया। अब इसी फोर से जो आपने वेटेड मूविंग टोटल निकाला है उसको डिवाइड कर देना है और वही आपका आ जाएगा three year weighted moving average. तो पहला आपने वेटेड मूविंग टोटल क्या निकाला है, फिफ्टीन, तो फिफ्टीन को आपको क्या करना है, फोर से डिवाइड कर देना है, तो आपका आ जाएगा three point seven five three year weighted moving average. इसी तरीके से दूसरा है ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन को फोर से डिवाइड कर देना है five point two five. Twenty seven next है तो ट्वेंटी सेवन को फोर से डिवाइड कर देना है सिक्स पॉइंट सेवन फाइव। फिर इसी तरीके से थर्टी थ्री को फोर से डिवाइड करेंगे एट पॉइंट टू फाइव और फोर्टी वन को डिवाइड करेंगे फोर से टेन पॉइंट टू फाइव। तो ये आपका जो है three year weighted moving average आ गया, क्लियर। तो आपको जो है जब भी weighted moving average method का यूज़ करने के लिए बोला जाए तो थ्री ईयर है कि फाइव ईयर है वहाँ पे आपको दिया रहेगा, प्लस उतने ही वेट दिए रहेंगे। तो सबसे पहले आपको three year weighted moving total निकालना है। तो आपको जो है शुरू के थ्री इयर्स लेने हैं और फिर वेट से मल्टीप्लाई कर देना है। अगर थ्री ईयर मूविंग एवरेज पूछा है, फिर थ्री ईयर का निकाल के नेक्स्ट थ्री ईयर, फिर नेक्स्ट थ्री ईयर, फिर नेक्स्ट थ्री ईयर, इस तरीके से जब तक आपके पास थ्री ईयर का कॉम्बिनेशन बन रहा होगा या फिर फाइव ईयर पूछा है तो फाइव ईयर का कॉम्बिनेशन बन रहा होगा, तब तक आपको जो है वेटेड मूविंग टोटल निकालना है। उसके बाद जो we wait आपको दिया गया होगा उसको ऐड कर देना है। जो वेट का सम आएगा उससे जो भी आपने मूविंग, वेटेड मूविंग टोटल निकाला है उसको डिवाइड करेंगे, आपके पास three year weighted moving average या फिर five year weighted moving average calculate होकर आ जाएगा। Wish you all the best, keep watching.